आज अपन डिसकस करेंगे exercise 7 की जो विविद परशनमाला है उसके questions तो start करते हैं आज का यह lecture first question में आपको दिया हुआ है कि y is equal to sine inverse x into root x है अब आप यहां पर देखें कि जो x into root x है उसे मैं लिख सकता हूँ x into x की power half और इसे सरल करने पर यह बन जाएगा x की power 3 by 2 तो अर्थार्थ y बराबर जो question है आपका वह है y is equal to sine inverse x की power 3 by 2 हमें यहां पर कोई गुणा का नीम नहीं लगाना है क्योंकि अलग-अलग रासिया नहीं है एक ही पद तो इसे पर एक साथ लिख लेंगे तो इसका आप ध्यान रखें यहां पर अब आप लिखें x के साथ एक्स होकलन से तो यह बन जाएगा dy by dx is equal to d upon dx sin inverse x की power 3 by 2 तो अब यहां पर तीन बार होकलन होगा पहले sin inverse का फिर घात का और फिर x का तो आप लिखें dy by dx is equal to sin inverse का उकलन होता है 1 upon root 1 minus जो भी value है आगे उसका square तो इसका यह आपने square कर दिया यहां पर into अब आप यहां पर x की power 3 by 2 का उकलन करेंगे तो यह होगा 3 by 2 into x की power 3 by 2 minus 1 into x का उकलन हो जाएगा 1 तो dy by dx की जो value है वह यहां से बनी 1 upon root 1 minus x cube क्योंकि इस square से यह जो बटा में 2 है वह जाएगा और यह होगा 3 by 2 into x की power 1 by 2 तो अर्थार्थ यहां से dy by dx का जो मान आएगा वह होगा 3 by 2 और into root x upon root 1 minus x cube यह है इस question के लिए dy by dx की value होगी next question देखें अब आप यहां पे तो इसमें में दिया हुआ है y is equal to cos inverse और बटा में है पर दिया है तो अर्थार्थ यहां भाग का नेम लगाना होगा तो आप लिखें x के साब x आपकलन करने पर तो यह हो जाएगा d upon dx y is equal to d upon dx cos inverse x by 2 upon root में 2x plus 7 okay तो इसका बन जाएगा d y by dx is equal to यहां पे आप भाग का नेम लगाएंगे तो बटा में लिखेंगे 2x plus 7 का root का whole square यहां आएगा her into अंच का अउकलन माइनस अंच इंटू her का अउकलन ओके यहां पे यहां पन्ने formula apply कर दिया अब इसको आप solo कीजिए तो d y by dx की जो value है वह बनेगी यहां से root का square करेंगे तो root cancel हो जाएगा 2x plus 7 रहेगा और यह हो जाएगा root में 2x plus 7 into cos inverse का अउकलन करना है तो cos inverse का अउकलन होता है minus 1 upon root 1 minus x square तो यहां पे x की जगे है x by 2 तो यह बनेगा minus 1 upon root 1 minus जो भी value होती उसका square धार्थ x square upon 4 into x by 2 का अउकलन करेंगे तो यह होगा 1 by 2 minus cos inverse x by 2 into root का अउकलन होगा 1 upon 2 root और into 2x का अउकलन होगा 2 plus 7 का हो जाएगा 0 तो अब आप इसे सही रूप में लिखें dy upon dx is equal to यहां से हमें यह मिलेगा root में 2x plus 7 into minus 1 upon यहां से में 4 को लगुतम लेता हूँ यदि तो यह बन जाएगा 4 minus x square upon 4 4 minus x square upon 4 इस root के अंदर और इसके घुना में है 1 by 2 okay minus इस 2 से यह 2 कैंसल हो जाएगा तो यह बनेगा cos inverse x by 2 upon root 2x plus 7 okay तो और बटा में आपको दिया हूँ है यहां पर 2x plus 7 तो इसको अपन लिख सकते हैं dy upon dx is equal to 2x plus 7 और यहां पर अब आप इसे solo करेंगे तो यह हो जाएगा 2x plus 7 as it is into minus 1 upon root में 4 minus x square और यह जो 4 अब है root के अंदर है तो भार आएगा तो 2 होगा और इसके गुना में दिया हूँ था 1 by 2 तो इस 2 से यह 2 cancel हो जाएगा और minus cos inverse x by 2 upon root 2x plus 7 है यहां पर हमारे पास तो अब आप देखें कि तो जो next line है वह हो जाएगी dy upon dx is equal to root 2x plus 7 into minus या फिर आप इसे इस परकार से लिखें minus root में है 2x plus 7 upon root में 4 minus x square ओके और minus cos inverse x by 2 upon root 2x plus 7 और इसके बटा में है 2x plus 7 ओके और जब आप इसे अब सरल करेंगे लगुत्म लेंगे यहां पर तो यह बन जाएगा अते dy upon dx is equal to जो बटा में value है जिटीजी रहे की 2x plus 7 और यहां पर अपन अंच में लगुत्म ले रहे हैं root 4 minus x square into root 2x plus 7 को तो जब root 2x plus 7 और है इस value से multiply होगा तो यहां पर आजएगा minus को में बाहर ले लेता हूँ 2x plus 7 और यह जो root 4 minus x square है इससे multiply होगा तो plus cos inverse x into root 4 minus x square जिसे आप लिख सकते हैं कि अते dy by dx की जो value है इस question के लिए होजाएगी minus 2x plus 7 plus cos inverse x into root 4 minus x square upon root 4 minus x square into 2x plus 7 की power 3 by 2 क्योंकि यह value और यह value multiply होगी इनकी गाते जुडेंगी तो इस लिए इस question के लिए dy by dx का यह answer होगा next question देखते हैं अब अपन question number third तो इस तरह का question अपन ने पहले पढ़ा हुआ है example number 14 में तो आप देख लें इसको भी एक बार वापस से कि जो sine x है उसकी जगे पे formula apply होगा 2 sine x by 2 into cos x by 2 ओके और एक की जगे अपन लिखेंगे cos square x by 2 plus sin square x by 2 तो यहां पर आप वे लिपूट करें तो यह हो जाएगा y is equal to quote inverse root के अंदर cos square x by 2 plus sin square x by 2 plus 2 sin x का formula apply कर रहे हैं यहां पर my plus root वापस से formula apply करें तो cos square x by 2 plus sin square x by 2 minus 2 sin x by 2 cos x by 2 और बटा में आप इनको भी सोलो करें तो बटा में हो जाएगा root में cos square x by 2 plus sin square x by 2 plus 2 sin x by 2 cos x by 2 minus की जगे minus as it is root की जगे root आजाएगा 1 और sin x की value put करेंगे तो यह हो जाएगा cos square x by 2 plus sin square x by 2 minus 2 sin x by 2 cos x by 2 तो अब आप इसे सही रूप में लिखिए तो यदि अपन इसको a और b मानें तो यह बन गया a square plus b square plus 2ab जिसे अपन a plus b का whole square लिख सकते हैं और यहां पर हो जाएगा a square plus b square minus 2ab a minus b का whole square तो इसको आप लिखें y is equal to quote inverse root के अंदर cos x by 2 plus sin x by 2 का whole square plus next root और इसमें हो जाएगा cos x by 2 minus sin x by 2 का whole square ओके ऐसे ही बटा में आपको as it is लिखना है root लगाएंगे cos x by 2 plus sin x by 2 का whole square minus root में cos x by 2 minus sin x by 2 का whole square अब जो चारो जगे पर root दिया होएव है इस square से cancel हो जाएगा तो next line बनेगी y is equal to quote inverse cos x by 2 plus sin x by 2 यहाँ पर यह value remaining रहेगी plus यह value as it is cos x by 2 minus sin x by 2 upon यहाँ से square से root cancel होगा तो यह value as it is cos x by 2 plus sin x by 2 अब आप यहाँ पर देखें कि जब यह square से root cancel होगा तो यह value remaining रहेगी और बाहर है minus का sin और third minus coin से आप multiply करेंगे तो यह बन जाएगा minus cos x by 2 और plus sin x by 2 ओके अब आप इन्हें cancel कर दीजिए तो यह बन गया y is equal to quote inverse 2 cos x by 2 upon 2 sin x by 2 इस 2 से यह 2 cancel हो जाएगा तो y is equal to आया आपके पास quote inverse cos बटा sign जो है quote होता है तो इसे अपन लिखेंगे quote x by 2 ओके तो यहाँ से आपको मिला आते है y is equal to x by 2 चूंकि quote inverse quote theta की जो value है वह होती है theta exercise second के अनुसार अब इसका आप alkaline कर दें तो अते x के साप x alkaline से तो यह बन जाएगा dy by dx is equal to x by 2 का alkaline होगा 1 by 2 ओके और यही इस question के लिए dy by dx की value होगी तो आसान question था बट आपको यह याद होना चाहिए कि one की जगे अपन क्या लिखेंगे और sin x का क्या formula होता है क्योंकि ऐसा question अपन पहले discuss कर चुके हैं ओके तो आप इन्हें note कर लें यह अब आप देखें next question number 4 तो इसमें हमें दिया y is equal to x cube into e की power x into sin x तो यहाँ पर आपको तीन फलन दिये हुए हैं और वे गुणा में हैं तो इसलिए इस बार आपको तीन पदो की गुणा का नियम लगाना होगा तो पहले आप चाहें तो नियम लिख लीजिए तो जो की d upon dx first into second into third का जो नियम में वह होता है पहली संक्या गुणा दूसरी संक्या गुणा तीसरी संक्या का अउकलन plus पहली संक्या गुणा, तीसरी संक्या गुणा, दूसरी संक्या का उकलन, प्लस, second into third value as it is, और पहली value का उकलन, ओके, यह उकलन वह सभी का होता है, बट एक टाइम में एक ही value का उकलन होता है, तो अब आप लिखें, x के साफ x, उकलन करने पर, तो यह बन जाएगा d upon d x y is equal to d upon d x x cube into e की पार x into sin x तो यहाँ पर आप यह नियम लगाएंगे तो यह बन जाएगा d y y d x is equal to पहली संख्या गुना दूसरी संख्या गुना तीसरी संख्या का उपलन प्लेस पहली संख्या गुना तीसरी संख्या गुना दूसरी संख्या का उपलन प्लेस दूसरी संख्या गुना तीसरी संख्या गुना पहली संख्या का उपलन यहाँ पर आपने यह तीन पदों के गुना का नियम लगाया अब आप इसको सरल कर दीजिए तो dy upon dx is equal to x cube into e की पार x sin x का उकलन होगा cos x प्लस x cube into sin x अब है as it is रहेंगे और e की पार x का उकलन होता है e की पार x plus e की पार x into sin x भी as it is रहेगा और x cube का उकलन हो जाएगा 3x square तो अब यहां से अपन इसको लिख देते हैं कि dy y dx is equal to बना यह है x cube e की पार x cos x plus x cube sin x e की पार x plus 3 x square into e की पार x into sin x तो यहां से अब आप जो पत कॉमन ले सकते हैं वे कॉमन ले साथ में x square कॉमन आ जाएगा यहां से रहेगा 3 into sin x ओके और यह है इस question के लिए dy y dx की value होगी यह simple सा question था next देखे अब आप question number 5 तो इसमें आपको दिया हुए y is equal to log x upon a to the power x तो यहां पे अपन इसको यदि सरल करना चाहें तो इसे अपन लिख सकते हैं log x minus log a to the power x क्योंकि यह हमारी पास नियम होता है चूंकि log a beta b जो होता है उसे अपन लिख सकते हैं log a minus log b अब आप इसका आक्स के साब एक्स अउकलन कर दीजिए तो यह बन जाएगा d upon dx y is equal to d upon dx log x minus d upon dx log a to the power x तो अब आप इसका आक्स का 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 आ यह डिवाइबाइडी एक्स की जो वेलिव है यह होगी 1 अपोन एक्स माइनस लोग ए ओके यह इस कृष्चन के लिए डिवाइबाइडी एक्स का मान होगा तो आज के इस लेक्चर में अपन यहां तक ही डिसकस करेंगे ओके इन्हें आप अपने नोटबुक में नोट करें और साथ साथ में अपनी पढ़ाई को अच्छे से जारी रखें यदि कोई प्रोबलम हो तो वह टीचर के साथ डिसकस कर सकते हैं धन्यवाद